Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार सरकार की नई योजना जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर है Bihar Berojgari Bhatta के लिए आप कैसे आवेदन कर सकते हैं, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जो भी जानकारी आपको चेक करनी है, इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड किया हुआ है, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं और आप बेरोजगारी भत्ता लेना चाहते हैं तो आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है उसकी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में मैं आपको यहां पर जानकारी प्रोवाइड करने वाला हूं। और ये फ्रेंड्स इसका ऑफिशियल पोर्टल है जहां से आप मल्टीपल योजनाओं के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिसमें आपके बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड योजना है, साथ में मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना है जो कि आपका बेरोजगारी भत्ता है, और एक आपका कुशल युवा कार्यक्रम है जिसके लिए आपको आवेदन यहाँ पर इस पोर्टल से करना होता है। कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे अप्लाई करना है, उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर आप पहली बार रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कर रहे हैं तो न्यू एप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन का आपको ऑप्शन मिलता है, आप इस स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद देखिए कुछ बेसिक जानकारी है जो कि आपको यहाँ पर फिल करनी होती है। सबसे पहले है आपका नाम, तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देना है आपका फर्स्ट नेम। इसके बाद आपका मिडिल या लास्ट नेम है तो आप दे सकते हैं, बाकी फर्स्ट नेम देना मैंडेटरी है। इसके बाद है आपके पास एक वैलिड मेल आईडी होनी चाहिए, तो आपको यहाँ पर मेल आईडी यहाँ पर एंटर करनी है। अगर आपके पास मेल आईडी नहीं है तो आप यहाँ से न्यू मेल आईडी जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि मेल आईडी और मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आपकी आती है। इसके बाद है आपका आधार कार्ड नंबर, और आधार कार्ड नंबर में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उसको आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके बाद सेंड ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपसे पूछा गया है select yes if application is filled at Vasundhara Kendra. अगर फ्रेंड्स आप यहाँ पर वसुधा केंद्र से यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं तो आप यहाँ पर यस करेंगे, बाकी आप इसे यहाँ पर नो ही रहने देंगे। इसके बाद नीचे है आपका ओटीपी ऑप्शन। तो देखिए अगर आपका जो मोबाइल नंबर है और आपकी जो मेल आईडी है उस पर फ्रेंड जो ओटीपी आती है वो ओटीपी आपको यहाँ पर एंटर करना होगा और उसके बाद सेंड ओटीपी पर आप क्लिक करेंगे और ओटीपी आने के बाद ओटीपी को वेरीफाई आप यहाँ पर कर लेंगे। तो ये बेसिक स्टेप है जहाँ से अपने रजिस्ट्रेशन को आपको कंप्लीट करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मैंने सैंपल के तौर पर यहाँ पर जो है ओटीपी एंटर कर दी है। इसके बाद जो ऑप्शन आपका नेक्स्ट आता है डिजायर स्कीम का, तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड, अगर आप यहाँ पर जो स्कीम है उसके बारे में आप यहाँ पर योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं, केवाईपी के लिए कर सकते हैं, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर फ्रेंड्स आपके स्वयं भत्ता के लिए। तो फ्रेंड्स आपको एसएचए जो है आपको यहाँ पर स्कीम सेलेक्ट करनी है और उसके बाद आपको यहाँ से सबमिट इसे कर देना है।
इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आता है सक्सेसफुल रजिस्टर का, कि आपकी जो जानकारी है वो यूज़र आईडी एंड पासवर्ड वो आपकी मेल आईडी और मोबाइल नंबर पर सेंड कर दिया गया है। अब आपको गो टू होम पेज पर जाना होगा और यहाँ पर जो user name and password friends आपको यहाँ पर मिला है आपकी मेल आईडी पर या आपके फ्रेंड्स मोबाइल नंबर पर, वो आपको यहाँ पर एंटर करना है, इस कैप्चा कोड को फिल करना है और उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ से लॉगिन कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना होगा। अब पासवर्ड आप कैसा भी क्रिएट कर सकते हैं, पर पासवर्ड में फ्रेंड्स सैंपल के तौर पर अगर बात करें तो आप यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जो आपके अपर केस है और आपके जो स्मॉल लेटर्स हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं पासवर्ड में, और आप यहाँ पर नंबर्स को यूज़ कर सकते हैं और कोई भी स्पेशल कैरेक्टर आप यहाँ पर यूज़ करना चाहें तो आप यहाँ पर पासवर्ड इस तरह से बना सकते हैं। यहाँ पर जो आपके पास पासवर्ड आया होगा आपकी मेल आईडी पर वो आपको देना है। नया पासवर्ड जनरेट करने के बाद आप यहाँ से सबमिट कर देंगे। इसके बाद आपका देखिए पासवर्ड सक्सेसफुल यहाँ पर जो है चेंज हो जाएगा। अब आपसे कहेगा प्लीज़ लॉगिन अगेन, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और जो यूज़र नेम आपका है मतलब जो मेल आईडी है और जो आपका पासवर्ड आपने नया क्रिएट किया होगा और ये कैप्चा कोड डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद आपका देखिए जो पोर्टल है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको सबसे पहले यहाँ पर जाना है और आपका इनमें से कौन सा बोर्ड है वो बोर्ड आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका रोल नंबर और आपका जो रोल कोड या स्कूल कोड है जो कि आपकी मार्कशीट पर लिखा होता है वो जानकारी आपको देनी है और ये टेंथ बोर्ड के अकॉर्डिंग जानकारी आपको देनी होगी। रेगुलर या सप्लीमेंट्री आपने इसको कैसे पास किया है, ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपने इसको कब पास किया है वो आपको देना है। उसके बाद आपको फ्रेंड्स आपके स्कूल का पूरा नाम देना है और ध्यान रखिएगा जो भी जानकारी मैं फिल कर रहा हूँ ये सिर्फ सैंपल के तौर पर है, डेमो के तौर पर है, आपको आपकी एक्चुअल जानकारी देनी है। ट्वेल्थ आप पास हैं तो यस करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स सेम आपको बोर्ड का नाम देना है। आपका फ्रेंड्स जो रोल नंबर है वो रोल नंबर, रोल कोड आपको देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करना होगा। आपको फ्रेंड्स आपके स्कूल का नाम आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद आता है आपका नेम सेक्शन। नेम सेक्शन पर आने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स आपकी जो नेम है उसकी आपको यहाँ पर एंट्री करनी है। तो फर्स्ट नेम, मिडिल नेम या लास्ट नेम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो फादर नेम होगा वो फादर नेम आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। और ये फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सेम आपका फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम ही आपको यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद फ्रेंड्स सेम आपको यहाँ पर आपके जो मदर नेम है उसकी एंट्री आपको यहाँ पर करनी होगी। नेक्स्ट ऑप्शन है DOB means date of birth का, तो आप इस कैलेंडर पर यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप इस कैलेंडर के माध्यम से फ्रेंड्स यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन है, तो मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है। जेंडर ऑप्शन है, जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। नीचे आने पर कैटेगरी ऑप्शन है, तो कैटेगरी आपकी जनरल है, ईडब्ल्यूएस है, ओबीसी, एससी, एसटी है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद आपको आईएफएससी कोड यहाँ पर एंटर करना है। आईएफएससी कोड आपको नहीं पता है तो आईएफएससी कोड आपको फ्रेंड्स आपके बैंक की पासबुक पर मिल जाती है। आप click here to check IFSC code पर भी क्लिक कर सकते हैं। आपके सामने एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर फ्रेंड्स जो भी आपका बैंक है इनमें से आपको यहाँ पर बैंक की लिस्ट आपको यहाँ पर मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग आपको जो भी बैंक आपका है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। बैंक की लिस्ट फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी बैंक आपका है वो आपको सेलेक्ट करने के बाद ब्रांच नेम यहाँ पर एंटर करना होगा और उसके बाद गेट बैंक डिटेल्स पर क्लिक करना होगा और जो भी बैंक यहाँ पर होगा वो उसका रिकॉर्ड आपको मिल जाएगा और आईएफएससी कोड भी आपको मिल जाएगा। तो मैंने सिर्फ सैंपल बताया है, आपको यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। बाकी आप अपने बैंक की पासबुक को चेक करेंगे, उस पर आपको आईएफएससी कोड मिल जाता है और जब आप आईएफएससी कोड एंटर करेंगे आपका बैंक का नाम और ब्रांच नेम ऑटोमेटिक आ जाएगा और उसके बाद आपको आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। अब आपका एड्रेस ऑप्शन है तो आप यहाँ पर रूरल मतलब ग्रामीण एरिया से बिलोंग करते हैं तो रूरल सेलेक्ट कीजिए, शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो अर्बन सेलेक्ट कीजिए। इसके बाद आपको यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, ब्लॉक या परिसर सेलेक्ट करना है, आपका पिन कोड देना है, हाउस या फ्लैट या रोड नंबर दे आपको देना है और एरिया या लोकलिटी आपको यहाँ पर देनी होगी। अगर ये एड्रेस सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग-अलग है तो आप अलग-अलग एंट्री कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से सेव एट ड्राफ्ट कर देंगे और उसके बाद यहाँ से अपना प्रीव्यू चेक कर लेंगे। प्रीव्यू आपको फ्रेंड्स ध्यान से चेक करना है। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है आप उस गलती को सही कर लें। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप यहाँ से इसे सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपके यहाँ पर देखिए लोकेशन आपको यहाँ पर देनी होगी। आपके जो कौशल युवा ट्रेनिंग जो आपकी है वो आप कहाँ पर लेना चाहते हैं उसके लिए तीन प्रेफरेंस आपको यहाँ पर देनी होती है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी प्रेफरेंस यहाँ पर देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप में आपको यहाँ पर इस डाटा को कंफर्म करना होगा और कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो सबमिट है यहाँ पर ऑप्शन वो आपका वर्क करेगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपकी मेल आईडी पर एक कंफर्मेशन मैसेज पहुंचेगा जहाँ से आपको जनरेट करना होगा ईमेल ऑप्शन से। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो मेल आईडी है उस पर फ्रेंड्स एक कंफर्मेशन लिंक जाता है, मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जाता है। तो आपका जो ऑनलाइन फॉर्म है वो आपका यहाँ पर कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा और आपकी जो प्रोसेस है वो भी कंप्लीट यहाँ पर हो जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके पास एक यहाँ पर जो है पीडीएफ जनरेट होगी, उस पीडीएफ को आपको डाउनलोड कर लेना है और इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के बाद फ्रेंड्स आपको इसे यहाँ पर जो आपका फ्रेंड्स डीआरसीसी का फ्रेंड्स जो ऑफिस है वहाँ पर जाकर आपको ये डॉक्यूमेंट्स को शो करना होगा और इसके लिए आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जो जानकारी है वो भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दी गई है कि जो भी मुख्यमंत्री स्वयं सहायता भत्ता योजना या कुशल युवा प्रोग्राम के आवेदक ऑनलाइन आवेदन करने के अंतर्गत अनिवार्य रूप से किसी भी कार्य दिवस को सुबह 10 से शाम 5 बजे के बीच में जरूरी दस्तावेजों के साथ डीआरसीसी पहुंचकर दस्तावेजों को सत्यापन करना सुनिश्चित करें।
अगर आप डीआरसीसी पहुंचकर दस्तावेजों को सत्यापन करना करवाते नहीं हैं तो फ्रेंड्स आपका जो फॉर्म है वो ऑटोमेटिकली रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो अगर आप भत्ता लेना चाहते हैं तो आपके संबंधित जो आप डीआरसीसी का जो आपका ऑफिस है वहां पर जाकर आप अपने दस्तावेजों को, आपके डॉक्यूमेंट्स को सत्यापित करवा सकते हैं, दिखाकर चेक करवा सकते हैं। उसके बाद ही फ्रेंड्स आपका जो फॉर्म है वो फाइनली अप्रूवल होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने आपको प्रोसेस बता दी है कैसे आप Bihar Berojgari Bhatta का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बाकी की जानकारी आप जॉब रास्ता डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर लेंगे। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.